तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं Journalism के ऊपर तीन डाउट स्टूडेंट्स के क्लियर करने वाला हूँ, जिनमें से पहला डाउट स्टूडेंट्स का यह होता है कि अगर आपको Journalism का कोर्स करना है उसके लिए आखिर क्या Eligibility Criteria है। उसके बाद मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि Journalism का कोर्स आखिर क्या होता है और अंत में मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि आखिर Journalism का कोर्स करने के लिए आखिर कौन-कौन सी स्किल्स होनी चाहिए। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो Educational Words Touch channel. तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं Bachelor of Journalism के ऊपर स्टूडेंट्स के डाउट क्लियर करने वाला हूं। दोस्तों, अगर आपको Journalism के ऊपर कुछ और वीडियोस अगर आपको देखनी है तो मैंने उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उन वीडियोस को ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि what is Bachelor of Journalism course, यानी Journalism कोर्स आखिर क्या होता है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर आपको पत्रकार बनना है तो इसके लिए आपको Journalism का जो कोर्स है वो आपको करना पड़ता है। जो पत्रकार होता है वो समाज के लिए बहुत ज़रूरी होता है। पत्रकार किसी भी पीड़ित परिवार को इंसाफ दे सकता है। जो पत्रकार होते हैं वह समाज में हो रही अच्छी और बुरी घटनाओं से हमें अवगत करवाते हैं और वह सरकार से सवाल करते हैं। जो पत्रकार होता है वह किसी भी प्रकार का हो सकता है, जहाँ तो वो बिजनेस से रिलेटेड खबरों को दे सकता है, जहाँ तो वो स्पोर्ट्स से जुड़ी खबरों को दे सकता है। तो जैसा सब आपकी पर्सनल चॉइस पर डिपेंड करता है कि आपको कौन सी फील्ड में खबरें देनी हैं। Journalism का जो सीधा संबंध है वो न्यूज़ टीवी चैनल्स और रेडियो स्टेशन तक है। अभी मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूँ Eligibility Criteria for course, यानी अगर आपको Journalism का कोर्स करना है तो इसके लिए आखिर क्या Eligibility है। तो इसके लिए आपको जो ट्वेल्थ की क्लास है वो आपको पास करनी होगी। ट्वेल्थ की क्लास आप किसी भी स्ट्रीम में पास कर सकते हो, जहाँ तो वो आर्ट्स हो सकती है, जहाँ तो वो कॉमर्स हो सकती है, जहाँ तो वो साइंस हो सकती है। तो ट्वेल्थ की क्लास को पास करके आप Bachelor of Journalism में एडमिशन ले सकते हो। अभी मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि required skill set for Bachelor of Journalism, यानी Journalism का कोर्स करने के लिए आखिर कौन-कौन सी स्किल्स होनी चाहिए। इसमें जो सबसे पहली स्किल होती है ऑब्जर्वर, यानी आपको चीज़ों को काफ़ी अच्छे तरीके से समझना होगा। दूसरी स्किल होती है गुड जजमेंट, यानी आपको अच्छे तरीके से दूसरों को समझना होगा। आपको काफ़ी अच्छे तरीके से जजमेंट करके समाचार को देना होगा। तीसरी स्किल है अलर्ट और डिसिप्लिन, आपको सतर्क रहना है और डिसिप्लिन यानी अनुशासन में रहना है। इसके बाद जो स्किल आती है वो है जनरल अवेयरनेस, यानी कि आपको बेसिक ज्ञान की नॉलेज होनी चाहिए। और अंत में आती है कम्युनिकेशन, यानी आप अपनी बातों को अच्छे तरीके से दूसरों को समझा पाएँ।
तो दोस्तों, इस वीडियो में मैंने Bachelor of Journalism के ऊपर स्टूडेंट्स के डाउट क्लियर किए हैं, लेकिन अगर आपका कोई डाउट है तो आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। तो अंत में दोस्तों, अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।